सूप्रभाद बच्चों आज की तासिका में आप सभी का स्वागत है दिवाली की चुट्टियों के बार पहली बार हम आज मिल रहे हैं आशा करती हूँ कि आपकी दिवाली घर पर ही बहुत अच्छी तरह से हुई होगी आपने आपके मम्मी ने बनाये हुए अलग-अलग घ अपड़े पहने होगे और दिवाली बहुत अच्छी तरह से मनाई होगी तो बच्चों आब हमारी पढ़ाई की तरफ चलते हैं देखते हैं सरब्रथम हमारा आज का सुविचार जीवन में सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में हैं जिसे दूसरे लोग कहते हैं कि यहा हुशते हैं कि शायद ये काम हम कर पाएगे या नहीं और उतने में अगर हमें किसी ने कहां नहीं नहीं तुम नहीं कर सकते ये काम तुम सहीशा क्यों से नहीं हो सकता कोई भी काम दुनिया में असंभो नहीं है अगर हम प्रैत्न करते हैं तो हम कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं और फिर उस काम को हम बड़ी लगन से करते हैं और सफलता पाते हैं और फिर हम खुश हो जाते हैं इसलिए वह जो खुशी होती है उस काम करने के जो खुशी होती है कि जिसे दूसरे लोग कहते हैं कि यह काम तुम नहीं कर पाऊगे और वो हम कर लेते हैं तो वो खुशी कोई कुछ और होती है तो बच्चो चलते हैं हमारे पार्ट के तरफ आज का हमारा पार्ट जो है वो है हमारा वैकरन का टॉपिक, जो अव्वे कहा जाता है जिसे, बचो हमने, तो आज हम अव्वे सीखने वाले हैं, हिंदी वैकरन का ये बहुत ही महत्वप्रण टॉपिक है, जिसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, जिसे अविकारी भी कहा जाता है, अव्वे या कार होते हैं एक विकारी शब्द और दूसरा अविकारी शब्द अब विकारी शब्द विकार यानि क्या विकार उत्पन्न होना यानि उसमें कुछ बदलाव आना और अविकारी जिसमें कोई विकार नहीं है कोई बदलाव नहीं आता उसे अविकारी ये ये बात आप आपके mind में fix कर लो कि विकारी शब्द वो होते हैं जिनमें बदलाव होता है किसके अनुसार लिंग, वचन, कार काल के कारण उसमें बदलाव आता है लेकिन अविकारी शब्द वो होते हैं जिसमें कोई भी बदलाव नहीं आता पहले अविकारी शब्द की परिभाशा देखते हैं, जिन शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करते समय परिवर्तन आ जाता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं, अब विकारी शब्द जो है, वो चार प्रकार के होते हैं, संग्या शब्द जैसे लड़की, लड़के, लड़किया आ दी, अब यहां ल लड़की गा रही है, लड़का गा रहा है, लड़के आ रहे हैं, लड़के आ जा रही है, सर्वनाम शब्द जैसे वह उसने, उससे, उसकी, उसको आ दी, विशिशन शब्द में जैसे अगर लड़का है तो वह लंबा है, लड़की लंबी है, लड़का मूटा है, लड़का पतला है लड़की पतली है आदी वैसे ही क्रिया शब्द का है जैसे लिखना लिखा लिखेगा लिखेगी है ना अगर लड़का रहा तो हम लिखेगा बोलेगी लड़की रहेंगी तो लिखेगी बोलेगी यानि इन शब्दों में लिंग वचंग कारक तथा काल के कारण बद लाओ नहीं आता है, वो जैसे होते हैं, विल्कुल वैसे ही रहते हैं, अब सर्वप्रतम इसकी परिभाशा को हम देखते हैं, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, कारक या काल के कारण कोई भी परिवर्तन नहीं आता है, उन्हें अविकारी या अव्वे शब्द कहत हैं, फिर से एक बार परिभाशा बताती हूँ, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, कारक या काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता है, उन्हें अविकारी या अव्वे शब्द कहते हैं, अब अव्वे शब्द का या अव्वे का शाब्दिक अर्थ क्या है, शा नहीं, नहों, अ का अर्थ क्या है, नहीं, नहों, और व्वे का अर्थ है, खर्च, हम कहते हैं, मैंने ये व्वे कर दिया, यानि खर्च कर दिया, व्वे का अर्थ है, खर्च परिवर्तन अर्थात, जो व्वे नहों, क्या नहों, जो व्वे नहों, जिसमें परिवर्तन नह उसे अव्य शब्द कहा जाता है तो आपको इसके नाम से ही पता चला है है ना हमने इसको ब्रेक करके भी देखा है कि आ अधिक व्य तो अव्य का शाब्दी कर्थ हमने देखा है कि जो व्य नहो यानि जो खत्म नहो आपको अब लगेगा कि खत्म नहो का मतलब क्या है तो खत्म नहो का मतलब है कि जिसमें विकार यानि परिवर्तन नहो लिंग वचन और पुरुष से जो प्रभावित नहो उसे अव्वे या अविकारी शब्द कहा जाता है अब उधारण के दोर पे मैंने कुछ वाक्य यहां आपको दिये है निमलिकित वाक्यों को पढ़िये और उनमें प्रयुक्त काले मोटे शब्दों पर ध्यान दीजिए जैसे पहला एक लड़का धीरे धीरे चल रहा है दूसरा वाक्य है एक लड़की धीरे धीरे चल रही है तीसरा वाक्य है कुछ लड़के धीरे धीरे चल रहे है बहुत सी लड़किया धीरे धीरे चल रही है मैं धीरे धीरे चल रहा हूँ तुम धीरे धीरे चल रहे हो अब आपको इसमें सिर्फ गौर किस पर करना है जिसे मैंने उपर आपको दिया है कि प्रयुक्त यानि इसमें जो काले मोटे शब्द है उस पर आपको फोकस करना है क्योंकि वो क्या है? अव्य है अब यहाँ लड़का है तो चल रहा है लड़की है तो चल रही है पर अब हमें ये नहीं देखना है हमें सिर्फ अव्य देखना है तो इन वाक्यों में धीरे धीरे ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग पुलिंग एक वचन करता याने लड़का स्त्रिलिंग एक वचन करता याने लड़की पुरुषवाचक सर्वनाम उत्तम पुरुष जैसे मैं एवं पुरुषवाचक सर्वनाम मद्यम पुरुष जो सबसे अंतवा अलावाक्य है तुम के साथ समान रूप से किया गया है यहां धीरे धीरे में कुछ भी बदलाव नहीं हुआ है धीरे धीरे ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग चाहे जैसे करता के साथ किया जाए इसके रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता और व्याकरेंट की दुरुष्टी से इस प्रकार के शब्दों को अव्य या अविकारी श अब कुछ अविकारी शब्द जो सदैव एक समान रहते हैं जैसे जब तब अभी अगर वह वह यहां इधर उदर किंतु परंतु कल लेकिन आदी है न ऐसे शब्द अब उधारन के दौर पे मैंने आपको दो वाक के दिये हैं वह यहां से चला गया वह यहां से चला गया अ अब यहां वह याने लड़का है हमें इतना तो समझता है कि यहां से चला गया मतलब लड़का अगर लड़की भी रहती तो भी यहां ही रहता क्या रहता यहां ही रहता इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता जैसे दूसरा वाक्य है राजू प्रतिदिन पढ़ता है अब क्या है अब वे है अब यहां सीता भी होती राधा भी होती या कोई और लड़की भी होती तो भी यहां प्रतिदिन ही होता क्योंकि इसमें कोई भी बदलाओ नहीं होता है राजू प्रतिदिन पढ़ता है राधा प्रतिदिन पढ़ती है सीता प्रतिदिन पढ़ती है अब यह जो उधारण है इसमें हमने देखा कि जैसे जब ये उपर हमने देखा जब तब अभी अगर वह वहाँ यहाँ इधर उधर किन्तू परंतू कल लेकिन ये जो सारे शब्द हैं वे वैसे ही रहें इनमें कोई भी बदलाव नहीं होगा तो अवे जो होते हैं उनमें कोई भी बदलाव नहीं होता है इसलिए उसे अवे या अविकारी शब्द कहा जाता है